Hello students, welcome to the channel online study with DK. मैं नीलम, जिनके साथ आप काफ़ी सारे प्रैक्टिस पेपर कंप्लीट कर चुके हैं और मैं कंटिन्यूसली आपको प्रैक्टिस पेपर्स प्रोवाइड करूंगी। इसमें आपको काफ़ी सारे डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और ये सभी क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम के व्यू पॉइंट से बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक और इम्पोर्टेंट बात आपके लिए कि आपने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको सभी वीडियोस टाइम टू टाइम मिलते रहें, क्योंकि हमारा जो चैनल है सभी टेट एग्ज़ाम के लिए मटेरियल प्रोवाइड करता है। और यदि आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करें, Online Study With Dk। तो चलिए ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते। सबसे पहला हमारा जो क्वेश्चन है वो है गुणनफल में x square minus two bracket one minus three x plus two x square comma का योग एक्स स्क्वायर और एक्स के गुणांक हैं। मतलब आपको सबसे पहले इनका गुणनफल करना है, फिर एक्स स्क्वायर और एक्स के जो भी गुणांक, जिसे आप इंग्लिश में कॉफिशिएंट कहते हैं, इसे लेना है और दोनों का क्या करना है, योग करना है। देखिए ये क्वेश्चन आप पॉलिनॉमियल का क्वेश्चन, बहुपद का क्वेश्चन के रूप में ले सकते हैं। तो चलिए सबसे पहला जो हमारा काम है, इन दोनों का आपको गुणनफल करना है। यदि आपको गुणनफल करने में कोई भी प्रॉब्लम है तो मैं बिल्कुल बेसिक टाइप से समझा रही हूँ, आप इसे सीखें। देखिए आपका है एक्स स्क्वायर माइनस टू और ब्रैकेट में है one minus three x plus two x square. देखिए जब भी इस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं और आपको गुणनफल करना होता है तो सबसे पहले इस वाला जो भी आपका ये वेरिएबल है, ये नंबर है, तो इसका आप पूरे इसमें करेंगे, फिर देन आप इस नंबर का पूरे इसमें गुणा करेंगे। तो मैं आपको गुणा करके बताती हूँ। X square one minus three x plus two x square. पहले हमने एक्स स्क्वायर के साथ इस ब्रैकेट को लिख लिया, माइनस का two and one minus three x plus two x square. तो इस तरह से आप पहले इस एक्स स्क्वायर को अंदर इसमें ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करेंगे, देन माइनस टू को मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए x square minus three x into x square, x और एक्स दोनों मिलकर आपके कितने हो गए, three x cube plus two x की पावर टू और एक्स की power two, x raise to the power four minus two minus और minus plus six x minus और plus minus four x square. यदि आपको बहुपद में गुणनफल में कोई भी प्रॉब्लम है तो मैंने बहुपद का एक लेक्चर भी बनाया हुआ है, और यदि आपको और भी अच्छे से समझना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तो देखिए आपको यहाँ पर लेना है एक्स स्क्वायर और एक्स के गुणांक। तो आप यहाँ पर देखेंगे एक्स स्क्वायर यहाँ पर है, सबसे पहले इसे सॉल्व कर दें, यहाँ वन है, यहाँ माइनस का फोर है तो माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर और बाकी हमें किसी गुणांक से मतलब कुछ भी नहीं है और सिक्स एक्स। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक्स स्क्वायर जो है गुणांक क्या होता है, इसके साथ जो भी न्यूमेरिक टर्म होती है वेरिएबल के साथ वह आपकी गुणांक कहलाती है। तो देखिए यहाँ पर माइनस थ्री प्लस आपका सिक्स और माइनस थ्री और सिक्स को सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर क्या होगा थ्री, जो कि है आपके ऑप्शन नंबर बी में। I hope ये आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मानचित्र का पैमाना one ratio three into ten raise to the power six है, दो शहरों पर नौ सेंटीमीटर की दूरी पर है, शहरों के बीच की दूरी किलोमीटर में बताना है। देखिए एक मानचित्र का पैमाना जो है one ratio three into ten raise to the power six लिया गया है और जो दो शहर है उनके बीच की जो दूरी है वो नौ सेंटीमीटर की दूरी पर है। अब शहरों के बीच की दूरी बताना है आपको, इस पैमाने से आपको किलोमीटर में आपको कन्वर्ट करना है। तो देखिए सबसे पहले तो हम मैं आपको ये समझाना चाहती हूँ कि इस पैमाने का मतलब क्या है। देखिए वन रेस टू थ्री और मान लो ए और बी आपके कोई भी दो शहर है और इनके जो बीच की दूरी है वो है आपकी कितनी, नौ सेंटीमीटर है और आपको जो दूरी है वो किसमें चेंज करना है, किलोमीटर में चेंज करना है। अब सबसे पहले तो इस पैमाने का मतलब और इस सेंटीमीटर से किलोमीटर में आपको किस तरह से बदलना है। पैमाना मतलब जैसे कि कोई भी एक ऐसी चीज़ कि आप जिसे पेपर पर नहीं प्रदर्शित कर सकते, जो कि बड़ी-बड़ी मापें होती हैं, तो उसके लिए हम एक पार्टिकुलर माप डिसाइड कर लेते हैं कर लेते हैं जिससे हमें पेपर पे प्रदर्शित करना आसान हो जाता है। तो देखिए ये जो है आपका एक सेंटीमीटर का जो पैमाना है वो है three into ten raise to the power six है। तो नाइन सेंटीमीटर का क्या होगा, अगर ये एक सेंटीमीटर के लिए इतना है तो नाइन सेंटीमीटर के लिए सीधी सी बात आपको यहाँ पर गुणा करना है। अब ये भी आपका सेंटीमीटर में ही होगा, लेकिन नाइन थ्री ज़ा twenty seven, ten into ten raise to the power six centimetre. अब बात आती है आपको सेंटीमीटर से किलोमीटर में बदलना। तो देखिए आप आ, मैंने जो यूनिट कन्वर्जन है इस पर काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी करवाए हैं और हर में एक्सप्लेनेशन भी दिया है। तो आप इस चीज़ को याद रखें, किलो hecto, deca, unit, deci, centi और मिली। कुछ इस तरह से मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था जिसके अकॉर्डिंग हमें ये करना होता है। अब देखिए आपको सेंटीमीटर से किलोमीटर में जाना है और मैंने ये भी बताया कि जब हम इस तरफ को जाएंगे तो मल्टीप्लाई टेन होगा हर गैप का, और जब हम यहाँ से इस तरफ को आएंगे तो डिवाइड होगा टेन का। ये दो बातें आप हमेशा ध्यान रखें। तो देखिए सेंटीमीटर के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, मतलब आपको डिवाइड करना है इसमें ten raise to the power five से। ये बात आपको अच्छे से समझ में आ रही होगी। चलिए अब हमने जो सेंटीमीटर में लिया है ये है आपका twenty seven into ten raise to the power six. अब आप ten raise to the power five से डिवाइड करेंगे तो फाइव टाइम ये कैंसिल हो जाएगा, तो आपका आंसर आएगा टू हंड्रेड सेवेंटी, जो कि है आपके ऑप्शन नंबर बी में। I hope कि आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, दो बेलनों के आधार की त्रिज्या जो है दो अनुपात तीन के अनुपात में है। देखिए किसकी त्रिज्या बोलिए, आधार की त्रिज्या, मतलब आर वन और are to जो दिया है आपको दो बटे तीन। जो भी आपको क्वेश्चन में बोला जाए आप उसे लिखते चलें ताकि क्वेश्चन सॉल्व करना आसान होता जाए। और उनकी ऊंचाइयों का अनुपात, ऊंचाइयां मतलब आपकी हो गई पहली ऊंचाई और दूसरी ऊंचाई, तो पाँच बटे तीन है। अब उनके आयतनों का अनुपात, देखिए क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, सिर्फ इसमें आपको उनके आयतनों का अनुपात बताना है। अब यदि आपको बेलन के आयतन का फॉर्मूला पता है तो आप इजीली कर पाएंगे। तो देखिए बेलन का आयतन निकालने के लिए फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो आप दो आपको यूनिट दी हुई है तो आर वन का स्क्वायर एच वन और पाई are to का स्क्वायर एच टू, पाई से पाई कैंसिल हो गया। अब आर वन और are to का स्क्वायर मतलब फोर अपॉन नाइन और एच वन फाइव है आपका, एच टू आपका थ्री है। आप इसे फाइव और फोर ट्वेंटी नाइन और थ्री ट्वेंटी सेवन, तो इस तरह से देखिए कितने इजीली तरह से आपको सिर्फ फॉर्मूला यदि पता था तो आपने इसे सॉल्व कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वाई का वह मान जिसके लिए चार अंकीय संख्या फाइव वन वाई थ्री नौ से विभाज्य है। सीधी सी बात, नौ से विभाज्यता का नियम आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। चार अंकीय संख्या है तो आपका नौ से विभाज्य होने के लिए क्या होगा। तो देखिए नौ से विभाज्य का नियम क्या होता है। नौ से विभाज्य के नियम में सीधी सी बात है कि इन सभी नंबरों को जोड़े, यदि इन नंबरों को जोड़ने पर जो भी संख्या है वो नौ से विभाजित है तो वो नंबर भी नौ से विभाजित होगा। तो पाँच और एक छः और तीन नौ, और नौ प्लस वाई डिवाइड होना चाहिए नौ से।
अब नाइन में क्या जोड़ूं मैं कि नौ से डिवाइड हो। देखिए यदि नौ में मैं ज़ीरो जोड़ूं तो भी आपको नौ मिलेगा और नौ में मैं नौ जोड़ूं तो आपको अठारह मिलेगा, और दोनों ये नंबर हैं नौ से डिवाइड है, मतलब इस कंडीशन में आपके दो आंसर बनते हैं, या तो ज़ीरो या फिर नौ। तो इस तरह से भी आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। यदि आपके ऑप्शन में दो इस तरह के नंबर है कि टू सेलेक्ट करने हैं तो आप इस तरह से भी चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है माइनस सेवन और माइनस थ्री के बीच के पूर्णांकों का गुणनफल है। अब माइनस सेवन और माइनस थ्री के बीच के पूर्णांकों का गुणनफल बताना है। अब तो भाई ये बात हो गई संख्या रेखा की। तो देखिए संख्या रेखा के बारे में मैं आपको समझाती हूँ। पहले तो संख्या रेखा क्या होती है, देखिए बिल्कुल मिडिल में आता है ज़ीरो। संख्या रेखा पर अगर बिल्कुल बीच की बात करते हैं हम तो यहाँ पर होता है ज़ीरो। अब ज़ीरो के अगर आप इस तरफ जाते हैं तो सभी पॉजिटिव नंबर होते हैं और ज़ीरो के इस तरफ जाते हैं तो आपके सभी नेगेटिव नंबर होते हैं। तो आपको यहाँ पर माइनस थ्री और माइनस सेवन भी चाहिए, तो आप ये माइनस फोर हुआ, minus five, then minus six और माइनस सेवन। लेकिन अब यहाँ बोला गया है आपको कि माइनस सेवन और माइनस थ्री के बीच के पूर्णांकों का गुणनफल। देखिए माइनस सेवन और माइनस थ्री के बीच में आता है माइनस सिक्स, माइनस फाइव और माइनस फोर। तो आप यहाँ से देख सकते हैं किस तरह से मैंने नंबर्स यहाँ पर लिए हैं। आप इन नंबरों का मल्टीप्लाई करें, देखिए वन ट्वेंटी माइनस और माइनस प्लस और माइनस माइनस। I hope कि माइनस और माइनस का गुणा करते हैं पर प्लस आता है, ये बात आपको पता होगी, और प्लस और माइनस का गुणा करने पर माइनस आता है। तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईस, चौवन, एक सौ पैंतीस और एक सौ अंठानवे का एलसीएम है। आपको यहाँ पर एलसीएम निकालना है और कुछ इस टाइप की टर्म्स में वो एलसीएम बताना है। तो देखिए हम निकालते हैं, देखिए एलसीएम सभी नंबरों का एक साथ ही निकाला जाता है, तो हम इस तरह से एलसीएम निकालेंगे। और जब भी एलसीएम निकालना होता है, मैंने आपको बताया है सबसे छोटे नंबर से आप शुरुआत करें। तो सबसे छोटा नंबर टू, इलेवन टाइम हुआ, टू टू ज़ा फोर, टू सेवन जा, वन थर्टी फाइव में होगा नहीं क्योंकि लास्ट में फाइव है, टू नाइन जा एंड टू नाइन जा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या किसी नंबर में टू से डिवाइड हो रहा है, नहीं हो रहा, लेकिन यहाँ पर थ्री से डिवाइड हो रहा है, ट्वेंटी सेवन में, नाइन्टी नाइन में और वन थर्टी फाइव में भी होगा। तो हम थ्री लेंगे, इलेवन में नहीं होता, थ्री नाइन जा, थ्री फोर जा, थ्री फाइव जा, थ्री थ्री जा एंड थ्री थ्री जा।
अगेन आप यहाँ देख सकते हैं कि नाइन है, फोर्टी फाइव है, थर्टी थ्री है, सभी थ्री से डिविजिबल हैं। तो इलेवन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री फाइव ज़ा एंड थ्री वन ज़ा थ्री। अभी भी आप देख सकते हैं कि थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो इलेवन एज इट इज़ हुआ, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और ये इलेवन। अब आपको यहाँ पर क्लियर हो रहा होगा कि ये फाइव से डिविजिबल होगा, one one and eleven, then ये इलेवन से होगा। तो इस तरह से आप इसे किस फॉर्म में लिखेंगे, टू की पावर वन, थ्री की पावर वन टू थ्री, थ्री की पावर थ्री, फाइव इंटू इलेवन, जो कि है आपके ऑप्शन नंबर सी में। तो इस तरह से भी क्वेश्चन आपका आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है zero point zero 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 one two seven eight को k into ten raise to the power nine के रूप में व्यक्त करना है और k और n के मान को आपको यहाँ पर जोड़ना है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बहुत ही सिंपल वे में इस चीज़ को समझाने वाली हूँ। तो देखिए पॉइंट के बाद जितने भी नंबर हैं, ठीक है, पॉइंट के बाद जितने भी नंबर हैं यहाँ तक, क्योंकि हमें यहाँ पर पॉइंट को लेकर के आना है, आप उतने जीरो लगा दीजिए वन में। तो देखिए one point two seven eight, अब यहाँ पर पॉइंट से हम इस तरफ को आएंगे तो हमारी जो पावर होगी वो होगी माइनस में। कितने नंबर, वन टू थ्री फोर और फाइव। तो हम कितने नंबर इस तरफ को जा रहे हैं, फाइव को, तो आप लिखेंगे माइनस फाइव। और यदि हम यहाँ से यहाँ पर जाते तो आपका पॉजिटिव आता। अब इस फॉर्म में अगर आप चेक करें तो n की वैल्यू जो है माइनस फाइव है और k की जो वैल्यू है वन पॉइंट टू सेवन एट है। आप यदि इससे कंपेयर करें, अब बोला गया है कि इन दोनों को आपको ऐड करना है, तो वन पॉइंट टू सेवन एट, अब चूंकि ये माइनस फाइव है तो ऐड तो होगा नहीं, ये तो आपका माइनस होगा। तो फाइव आपका बड़ा नंबर है तो आप लेंगे फाइव पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, टेन में से एट गए टू, नाइन में से सेवन टू, नाइन में से टू गए सेवन, फोर में से वन गए थ्री, और वो भी नेगेटिव क्योंकि फाइव यहाँ पर बड़ा नंबर है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। आई होप कि मैंने आज बहुत ही डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस लिए और आपको समझ में आ रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Four x square y square plus fourteen x minus seven y minus four x y plus twelve के गुणनखंड में से एक है। अब यहाँ पर देखिए, इसमें से आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा एक नंबर है जो इसका गुणनखंड है। तो देखिए सीधी सी बात, आप तो क्या करना है यहाँ पर इस ऑप्शन से, इस ऑप्शन में से कोई भी ऑप्शन अल्टरनेट उठाना और इससे डिवाइड, यदि आपको डिवीजन आता है तो आप डिवाइड भी लगा के कर सकते हैं, और नहीं तो फिर हम गुणनखंड मेथड से सॉल्व करेंगे। तो देखिए दोनों तरह से आप कर सकते हैं, मैं आपको दोनों मेथड यहाँ पर सिखा देती हूँ। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ आप चेक करें कि four x square y square ये जो है आपका और ये फोर एक्स वाई, इन्हें आप साथ में लिखें। यहाँ पर देखिए मैं इसे लिखकर बताती हूँ, four x square y square minus four x y, फिर आपकी जो भी टर्म्स रह गई हैं हम उन्हें लिखेंगे माइनस सेवन वाई प्लस आपका ट्वेल्व। अब आप इस चीज़ को अच्छे से वॉच करें, क्या ये A square plus B square minus two A B के फॉर्म में है, तो ए माइनस बी मतलब टू एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर। और अब यहाँ पर जो टर्म्स हैं आपकी, हम इसमें से यदि यहाँ सेवन कॉमन लेते हैं तो टू एक्स माइनस वाई और प्लस आपका यहाँ पर है ट्वेल्व। अब टू एक्स माइनस वाई को आप कोई भी एक नंबर सपोज कर लीजिए, टू एक्स माइनस वाई को मैंने कैपिटल ए सपोज कर लिया, ये हुआ आपका कैपिटल ए स्क्वायर प्लस हम इस यहाँ पर इन नंबरों को इस तरह से लेंगे कि ये नंबर भी आपका एक ए प्लस बी का स्क्वायर के फॉर्मेट में आ जाए। तो आप इसे देखेंगे, तो आप यहाँ पर देखेंगे कि मैंने इस सेवन को इस फॉर्म में लिख दिया फोर प्लस थ्री के फॉर्म में। अब यहाँ से आप इसे कैपिटल ए के फॉर्म में सपोज कर सकते हैं, four A plus three A plus आपका ट्वेल्व। अब हम यहाँ से ए कॉमन लेते हैं तो ए प्लस फोर प्लस हम यहाँ से थ्री कॉमन लेते हैं तो ए प्लस फोर, तो आपका यहाँ पर क्या हुआ ए प्लस थ्री और ए प्लस फोर। अब आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि कौन सा एक यहाँ पर मौजूद है, तो आप यहाँ पर two x minus y plus three और two x minus y plus four वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, जो कि है आपका एक ऑप्शन यहाँ पर मौजूद डी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक चतुर्भुज ए बी सी डी में एंगल डी सिक्सटी है, एंगल सी हंड्रेड है, तो एंगल ए और एंगल बी के समद्विभाजक बिंदु पी पर मिलते हैं, तब आपको एंगल ए पी बी का माप बताना है। अब यहाँ पर बात आ गई है एक चतुर्भुज की, तो सीधी सी बात है चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 होता है और हम एक चतुर्भुज बनाते हैं। पहले कोई भी आपको चतुर्भुज दिया गया है, इसमें बोला है कि एंगल ए और एंगल बी, मान लो ये आपका एंगल ए है, एंगल बी है, ए बी सी डी जो पी बिंदु पर समद्विभाजक करते हैं, और आपको जो एंगल डी है इसकी माप दी हुई है 60 डिग्री और एंगल सी की माप दी हुई है 100 डिग्री। तो इन दोनों जो एंगलों की माप है इनका योग कितना हुआ, angle D plus angle C हुआ आपका 160 डिग्री। अब आपकी कितनी माप रह गई, 360 में से 200 डिग्री जो माप है वो आपके एंगल ए और एंगल बी की होगी इस हिसाब से। तो यदि आपको इन दोनों एंगल की माप ये है तो इन दोनों के समद्विभाजक, मतलब ये कोणों का समद्विभाजक है, मतलब आपको इनके हाफ की निकालना है। तो हाफ की निकालना है तो आपका क्या होगा, यहाँ पर 100 डिग्री जो होगी आपकी angle A plus angle B होगी। अब चूंकि एक त्रिभुज बन रहा है तो तीनों का जो योग होगा वो होगा 180 अंश। एंगल पी बराबर 180 अंश, इन दोनों की आपकी 100 डिग्री है तो एंगल पी की होगी आपकी 80 डिग्री, जो कि है आपके ऑप्शन नंबर ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बेलन के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का 4 गुना उसके आधारों के क्षेत्रफल के योगफल के 6 गुने के बराबर है। यदि इस बेलन की ऊंचाई 42 सेंटीमीटर है तो इसका आयतन सेंटीमीटर में है। यहाँ से आपको सबसे पहले तो बेलन के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला पता होना चाहिए, आधार के क्षेत्रफलों के योग के 6 गुने के बराबर है और बेलन की ऊंचाई दी गई है और उसका आयतन निकालना है। देखिए पूरा आपका बेलन का चैप्टर यहाँ कवर हो रहा है। अब यहाँ पर सबसे पहले तो आप इस बेलन को देखें, ये जो बेलन है आपका, इस बेलन के ये जो क्षेत्रफल हैं पाई आर स्क्वायर और पाई आर स्क्वायर, इन क्षेत्रफलों की बात की गई है जो कि वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल का 6 गुने के बराबर है। तो सबसे पहले तो ये जो बोला गया है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर जो है वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल का जो 4 गुना है वो बराबर है किसके 6 गुने के, आधार के क्षेत्रफल के। किसके बराबर है, आधार के क्षेत्रफल के। ठीक, तो सबसे पहले हमें वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल का फॉर्मूला यदि पता है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। देखिए हम किस तरह से करने वाले हैं। सीधा सीधा वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, दोनों के आधार का क्षेत्रफल। अब जो भी कैंसिल हो रहा है, देखिए टू पाई से टू पाई पूरा पूरा कैंसिल हो रहा है, आर से आर कैंसिल है आपका, और फोर से ये टू टाइम और ये थ्री टाइम, तो आपका यहाँ टू एच लेफ्ट हुआ और यहाँ पर आपका थ्री आर. अब यहाँ पर बोला है कि बेलन की ऊंचाई, ऊंचाई आपको दी हुई है 42 सेंटीमीटर, ऊंचाई 42 है, आप यहाँ 42 रखेंगे, बराबर होता है आपका थ्री आर के, थ्री से 42 आपका 14 टाइम कैंसिल हुआ और आर बराबर हुआ आपका 28। अब आपको निकालना है बेलन का आयतन, और बेलन का आयतन होता है आपका पाई आर स्क्वायर एच। तो इस हिसाब से आप इसमें ऊंचाई और रेडियस की वैल्यू रखेंगे और मुझे इसका आयतन निकाल कर बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गणित की सभी शाखाओं में प्राचीनतम है। देखिए ये क्वेश्चन कई बार रिपीट होता है, बच्चे यहाँ बहुत कंफ्यूज भी होते हैं। तो मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि सबसे पहले जब गणनाओं का समय था तो अंकों के द्वारा गणना हुई। आप इस चीज़ को हमेशा याद रखेंगे। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा अंक गणित। अब सेकंड है समस्या समाधान विधि का सोपान है। अब समस्या समाधान विधि के सोपान क्या होते हैं? क्या सूचनाओं का संग्रहण, समस्या की प्रकृति, निष्कर्ष निकालना, आंकड़ों को संगठित करना। तो आप मुझे इसका राइट आंसर बताएंगे। नेक्स्ट है five one by four plus three one by two plus one one by four minus one one by four को सरल करें। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे तो सीधा सा आप देख सकते हैं कि सभी में वन बाय फोर है और यहाँ पर वन बाय टू है। तो आप इसे five plus three plus one minus one लिखें और प्लस आप लिखें one by four plus one by two plus one by four minus one by four और आप इसे एलसीएम लेकर सॉल्व कर सकते हैं। तो हम इसे सॉल्व करेंगे, ये तो आपका एट हो रहा है, आप इसका एलसीएम लेंगे four, one plus two plus one minus one, one से वन कैंसिल और eight plus three upon four मतलब एट थ्री बाय फोर। देखिए कितना इजीली तरह से सॉल्व हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है पहले उदाहरण फिर नियम निकालते हैं। देखिए ये हम जब भी पेडागॉजी पढ़ते हैं तो विधियां हमेशा पढ़ते ही हैं और पहले उदाहरण की कहाँ पर बात होती है, तो इस अगर देखा जाए तो पहले उदाहरण आप आगमन विधि में निकालते हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट है eighteen plus twelve plus two होगा। देखिए बहुत ही बेसिक क्वेश्चन, लेकिन बोडामास रूल अप्लाई होगा। तो एटीन प्लस ट्वेल्व होते हैं आपके थर्टी और थर्टी प्लस टू होता है आपका थर्टी टू, जो कि है आपके ऑप्शन नंबर सी में। आई होप कि आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आए होंगे। यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी परेशानी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकूं। और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारा जो चैनल है वो सभी टेट एग्ज़ाम के लिए, सभी आपके लिए इम्पोर्टेंट मटेरियल प्रोवाइड करवाता है। तो आप सभी के लिए मैं नेक्स्ट प्रैक्टिस पेपर जल्दी लेकर के आऊँगी। तब तक के लिए आप सभी को मेरा जय हिंद, वंदे मातरम।